हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सिकंदर, आप देख रहे हैं perfect clips roll. तो दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Whirlpool triple door refrigerator के बारे में। दोस्तों बहुत से लोगों का कमेंट आया था कि उनको Whirlpool triple door refrigerator के बारे में जानना है, triple door refrigerator के बारे में वीडियो बनाए। तो फाइनली मैं आज Whirlpool triple door के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कहना चाहता हूँ, प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अगर अब तक अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दो, या कोई चार्जेस नहीं लगता है। अगर दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी जरा सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और हमारे चैनल नए चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिए। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है। तो दोस्तों ये है वर्लपूल का triple door refrigerator. इस refrigerator की कैपेसिटी है 330 लीटर्स की। ये refrigerator दोस्तों तीन कैपेसिटी में अवेलेबल है, 240 litres, 260 litre, 260 litre and 330 litres. जो फाइनली मैं जो आपको refrigerator अभी दिखा रहा हूँ ये 330 लीटर्स की कैपेसिटी वाला है। इसका एमआरपी है 41,400 और मार्केट प्राइस है यानी जो आपको अमेज़ोन फ्लिपकार्ट वगैरह में अराउंड 33,000 के रेट में आपको मिल जाता है। क्रोमा डॉट कॉम पे भी आपको अराउंड 32,500 की रेंज में आपको देखने को मिल जाएगा फिलहाल आज के डेट में। तो काफ़ी बेहतर refrigerator है। इसमें तीन डोर दिए गए हैं। पहला डोर है आपका फ्रीजर का, दूसरा डोर है फ्रिज का, तीसरा दिया है वेजिटेबल बास्केट यानी वेजिटेबल कंपार्टमेंट इसमें अलग से दिया हुआ है। इसकी जो फिनिशिंग है Alpha Steel के साथ में आ रहा है, यानी इसकी ज़बरदस्त फिनिशिंग दी गई है। Alpha Steel काफ़ी अच्छी है, मैट फिनिशिंग टाइप की होती है। तो दोस्तों ये है इसका फ्रीजर सेक्शन, ये इसका फ्रीजर सेक्शन दिया हुआ है। आ, आप अंदर इसका फ्रीजर का टेम्परेचर कंट्रोल भी आप अंदर की तरफ देख सकते हो। ये अलग से इसमें एयर बूस्टर दिया हुआ है, यानी इसकी कूलिंग को और फास्ट करने के लिए अलग से आ, फ्रंट टाइप्स की फ्रंट टाइप्स में एक आ, एक डक्टिंग दी गई है जिसमें काफ़ी अच्छा कूलिंग फ्लो होता है, इसलिए उसको एयर बूस्टर बोलते हैं। टेम्परेचर कंट्रोल करना है तो अंदर की तरफ से आप इजीली टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो। ये इसका डोर सेक्शन दिया हुआ है, यानी फ्रीजर का ये डोर है। आपको जो भी फ्रोज़न आइटम रखने हैं वो आइटम इसमें रख दीजिए, भर दीजिए। कूलिंग काफ़ी बेहतरीन है इसमें। तो दोस्तों ये है इसका फ्रिज सेक्शन। ये फ्रिज सेक्शन के ऊपर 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 साइड देखते हो तो डेली जोन यानी एक चिलर बॉक्स है। चिलर बॉक्स को भी अगर कंट्रोल करना है उसका टेम्परेचर लो मीडियम हाई यानी उसका एयर फ्लो चेंज हो जाता है। तो अंदर अगर जैसे आप लो मीडियम करोगे तो उसमें थोड़ा सा जो गैप आ जाता है जिससे कूलिंग नीचे की तरफ आती है। अब मैक्सिमम करेंगे तो पूरा पैक हो जाता है जिससे उसमें टेम्परेचर काफ़ी अच्छा मेंटेन रखता है। तो ये है फ्रिज का टेम्परेचर कंट्रोलर, उसको लो मीडियम हाई आपकी ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। ये फ्रिज के अंदर जितने भी सेल्फ दिए गए हैं टफ एंड ग्लास सेल्फ दिए गए हैं, यानी हैवी लोड भी रखते हो तो ब्रेक नहीं होता है, काफ़ी अच्छा लोड ले सकता है। इसके अलावा फ्रिज के अंदर भी एक अलग से फ्रूट बॉक्स मिलता है जिसमें आप आपके फ्रूट्स वगैरह रख सकते हो, जिसमें एक एक प्रेशराइज टेम्परेचर मेंटेन रहता है। दोस्तों वर्लपूल का ये triple door refrigerator की सीरीज़ मार्केट में काफ़ी सक्सेस है और काफ़ी अच्छा बिकता भी है। तो दोस्तों ये है इसके फ्रीजर सेक्शन में भी टावर कूलिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, यानी पीछे की तरफ काफ़ी अच्छे वेंट दिए गए हैं और फ्रिज सेक्शन में नीचे की तरफ अलग से एयर बूस्टर और दिया हुआ है, जैसे कि हमने फ्रीज फ्रीजर सेक्शन में देखा था, सेम बूस्टर इसमें फ्रिज सेक्शन में दिए भी दिया हुआ है। तो दोस्तों ये रहा इसका वेजिटेबल कंपार्टमेंट जो आपको अलग से मिलता है, जिसका फ्रिज से सेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, सेपरेट वेजिटेबल कंपार्टमेंट दिया हुआ है। इस वेजिटेबल कंपार्टमेंट में मिलती है वर्लपूल की moisture retention technology, micro block technology, और जिसकी मदद से आपने जो भी इसमें वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह कुछ भी रखा है उसमें एक मॉइस्चर लेवल मेंटेन रहता है, जिससे सब्ज़ी गलती नहीं है, फ्रूट सड़ते नहीं है, ख़राब नहीं होते हैं और काफ़ी लंबे समय तक आपके फ्रूट वेजिटेबल फ्रेश रहते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं refrigerator के पावर कंजप्शन के बारे में, यानी इसकी स्टार रेटिंग क्या है। फिलहाल तो मार्केट में कोई भी ब्रांड का अगर triple door आता है, चाहे एलजी हो, सैमसंग हो, चाहे एनी ब्रांड, किसी भी triple door refrigerator पे गवर्नमेंट की स्टार रेटिंग एप्लीकेबल नहीं होती है। तो दोस्तों आ, तो क्या होगा इसका इलेक्ट्रिसिटी सेविंग? फिर भी एक कंपनी ने अगर कोई triple door बनाया है तो उसका स्टार रेटिंग या पावर कंजप्शन तो डिसाइड किया होगा। तो दोस्तों वर्लपूल खुद वर्लपूल खुद ब्रांड ये बोलती है ये refrigerator का फाइव स्टार रेटिंग है, यानी वर्लपूल कंपनी का ये कहना है अगर आप हमारा triple door use करते हो तो ये refrigerator एक सी एफ एल से भी कम पावर कंज्यूम करता है, यानी ये refrigerator में आपकी इलेक्ट्रिसिटी सेविंग सबसे ज़्यादा होती है। तो दोस्तों वर्लपूल के इस triple door के बारे में जो भी जानकारी देनी थी मैंने आपको दे दी और बता दी। आपका इस वर्लपूल को triple door को लेके क्या ओपिनियन है या आपके हिसाब से ये refrigerator कैसा है, तो प्लीज़ आपकी राय मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों हमारे इस छोटे से चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए, because हमारा एक छोटा सा नया चैनल है, इसको ग्रो होने में टाइम लगेगा। अगर आप हमारे इस चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर अगर आपको हमारी जानकारी ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपको ये refrigerator या किसी भी refrigerator से रिलेटेड या वॉशिंग मशीन से रिलेटेड एनी अप्लायंसेस से रिलेटेड कोई भी क्वायरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जैसे भी मुझे टाइम मिलता है मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। या किसी भी refrigerator हो, वॉशिंग मशीन हो, उसके बारे में कोई वीडियो बना के चाहिए, जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। जितने ज़्यादा मुझे कमेंट आएंगे मैं आपको वीडियो बना के जल्द ही दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.